Welcome back दोस्तों, मैं हूं विक्रम और ये हमारा MySQL का सेकंड वीडियो ट्यूटोरियल है। और गाइस, इस ट्यूटोरियल में हम MySQL को सेटअप करना सीखेंगे, लेकिन उससे पहले हम कुछ बातें जान लेते हैं। MySQL software जो है वो इनबिल्ट डेटाबेस सर्वर के साथ आता है, जो एक्चुअल डेटा को स्टोर करता है। MySQL को हम दो तरीके से एक्सेस कर सकते हैं, पहला MySQL client के थ्रू और दूसरा web based application PHP MyAdmin के थ्रू। तो गाइस, MySQL client जो है वो ग्राफिकल इंटरफेस नहीं होता है, इसमें हम लोग को कमांड लाइन का यूज़ करना होता है, लेकिन हम लोग PHP MyAdmin का यूज़ करेंगे क्योंकि ये ईजियर एंड मोर नेचुरल है और इसे यूज़ करना बहुत ही आसान है। इसके लिए हम लोग को XAMPP download करना होगा, या आप कह सकते हैं XAMPP। वो एक सॉफ्टवेयर है जिसमें PHP and MySQL inbuilt आता है। तो उसे डाउनलोड करने के लिए आप apache friends dot org पे चले जाइए और वहाँ पे डाउनलोड सेक्शन में जाके इसे आप डाउनलोड कर लीजिए। गाइज़, मैंने पहले ही डाउनलोड कर रखा है, इसलिए मैं इसे दोबारा डाउनलोड नहीं करूँगा। और जब आप इसे डाउनलोड कर लीजिएगा तो आपको ये पैनल कुछ इस तरह का दिखेगा, ठीक है। ये देखिए अपाची और MySQL, आप इसे दोनों को यहाँ पे एक्शन में जा कर के यहाँ पे स्टार्ट कर लीजिए। तो मैं इसे यहाँ स्टार्ट कर लेता हूँ और ब्राउज़र में जाके आप टाइप कीजिए लोकल होस्ट और ये इसका डैशबोर्ड यहाँ पे आ गया है। यहाँ पे आप देखिए PHP MyAdmin, हम इस पर क्लिक करते हैं और गाइज़ ये देखिए PHP MyAdmin है। यहाँ पे हम MySQL का सारा कोड लिखेंगे। तो इस ट्यूटोरियल में इतना ही, नेक्स्ट में हम डेटाबेस क्रिएट करना सीखेंगे। तब तक के लिए good bye and don't forget to subscribe to my channel. और गाइज़, अगर आप मेरे सब्सक्राइबर हैं तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलिएगा। Thanks for watching guys.